ThePrint के YouTube channel को सब्सक्राइब करें और ताज़ा अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।
नमस्ते दोस्तों। तो आज से लगभग 2 महीने पहले को याद कीजिए, कोरोना वायरस का ही समय था। बहुत सारा संकट, कोविड को लेकर बहुत सारी आशंकाएं, बहुत सारा डर, और इसके बीच आई थी एक बहुत जादुई सी दवा HCQ, hydroxychloroquine. ये दवा आप याद कीजिए कि मार्च महीने के तीसरे और चौथे जो तीसरा और चौथा हफ्ता है, उस समय ये दवा मेडिसिन स्टोर्स में गायब हो गई थी। सारी दुनिया, सिर्फ भारत नहीं, सारी दुनिया इस दवा को खरीद रही थी और पागलों की तरह इस ड्रग के पीछे लोग लगे हुए थे कि इसका ज़्यादा से ज़्यादा स्टॉक बनाया जाए। और स्थिति ये हो गई कि लोग बगैर डॉक्टर से पूछे, अपनी समझदारी से, अपने दोस्तों की सलाह पर कोई दिन में एक दवा, कोई दिन में दो, कोई 7 दिन, कोई 14 दिन इस दवा को ले रहा था, ये मानकर कि ये जो दवा है ये कोई जादुई दवा है और इसको ले लेने से कोरोना वायरस जो है वो आपको नहीं होगा। कई लोगों को ये भी लगा कि अगर हो गया है तो ये दवा उनको ठीक कर देगी। लेकिन क्योंकि कोरोना वायरस एक नई बीमारी है, नया Infection है, नया वायरस है, और इसका जो खास करके नोवेल कोरोना वायरस है जिसको covid-19 बोला गया है, तो इसको लेकर कोई डाटा नहीं था कि ये दवा किस तरह से काम करती है, करती भी है नहीं करती है, किस तरह के साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं इस तरह के पेशेंट्स में। तो बगैर डाटा के कुछ देशों ने इस दवा को खास एक टारगेटेड ग्रुप्स को, जो खास करके कोरोना को लेकर ज़्यादा खतरे में थे, वो इसको ले सकते हैं, इस तरह की रिकमेंडेशंस वहाँ की साइंटिफिक और मेडिकल रिसर्च की बॉडीज़ ने कर दी। और इसकी वजह से ये एक तरह से और ज़्यादा इसको लेकर जो एक खरीदने की अर्ज और इसको ले लेने की इच्छा जो है ये और ज़्यादा लोगों की तेज़ हो गई और लोगों ने इसका इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। इसी बीच में आप देखेंगे कि 22 मार्च को आईसीएमआर, जो भारत की मेडिकल रिसर्च की सबसे बड़ी बॉडी है, उसने ये रिकमेंड किया कि, और उसके रिकमेंडेशन के आधार पर बल्कि स्वास्थ्य मंत्रालय ने ये सिफारिश की कि जो लोग कोरोना से संक्रमित हो सकते हैं, जो इसके फ्रंटलाइन जो जिन पर ये ज़्यादा जिनका खतरा है, उनको ये दवा लेनी चाहिए। और हालांकि उन्होंने दो उसमें प्रिकॉशंस बड़े तौर पर दिए कि बगैर प्रिस्क्रिप्शंस के ना लें, और दूसरा कि इसको कोई ये ना माने कि आपने अगर ले लिया है तो आपको नहीं होगा, मतलब सावधानी नहीं बरतनी है, ऐसा नहीं है।
तो इसकी वजह से और ज़्यादा इसकी बिक्री बढ़ जाती है और ज़्यादातर मेडिकल स्टोर्स में ये दवा ख़त्म हो जाती है। इस बीच में अमेरिका से इस दवा की डिमांड आती है और ट्रंप लगभग धमकाने के अंदाज में भारत को कहते हैं कि ये दवा हमें चाहिए, और भारत जो इस दवा को के एक्सपोर्ट पर बैन लगा चुका था वो बैन हटाता है और अमेरिका को 5 करोड़ जो टैबलेट्स हैं वो उनको देता है।
I would be surprised if he would, because India does very well with the United States. For many years, they've been taking advantage of the United States on trade. So I would be surprised if that were his decision. He'd have to tell me that. I spoke to him Sunday morning, called him, and I said, we'd appreciate your allowing our supply to come out. If he doesn't allow it to come out, that would be okay. But, of course, there may be retaliation. Why wouldn't there be?
Trump इस बीच में कहते हैं कि वो इस दवा को ले रहे हैं। ये बहुत आश्चर्य की बात है कि अभी तक इस दवा को लेकर कोई बड़ा डाटा नहीं आया है, कोई बड़ा ट्रायल नहीं हुआ है, और ट्रंप जो अमेरिका के राष्ट्रपति हैं वो कहते हैं कि वो इस दवा को ले रहे हैं, और बल्कि 2 हफ्ते तक लेने के बाद उन्होंने कहा कि इस दवा को लेना उन्होंने बंद कर दिया है। तो जब इस तरह की स्थिति हो, ब्राज़ील के जो हेल्थ मिनिस्टर हैं वो कहते हैं कि इस दवा को और साथ में क्लोरोक्विन को कोविड Infection के केसेस में वो रिकमेंड करते हैं। तो इस तरह से दुनिया के कई देशों में इस दवा को लेना शुरू हो जाता है और ये भगदड़ लगभग 2 महीने तक चलती है। लेकिन इस बीच में 22 मई को लांसेट, जो मेडिकल प्रोफेशनल्स की सबसे प्रतिष्ठित पत्रिकाओं में है, जर्नल्स में है, वो एक बहुत बड़े ट्रायल का, लगभग 96,000 लोग जिसमें शामिल हैं पेशेंट्स कोरोना के, उसमें किए गए ट्रायल्स के आधार पर अपने जो फाइंडिंग्स हैं वो रिलीज़ करता है 22 मई को। और उसमें ये बताता है कि इस दवा के इस्तेमाल से कोरोना का संक्रमण ठीक हो जाएगा, इसके कोई एविडेंस नहीं है। और ये भी कहा कि इसके अलावा ये भी पता चला उस ट्रायल से कि इसकी वजह से लोगों के मरने के चांसेस ज़्यादा हैं और ख़ास करके हार्ट बीट बढ़ जाने की जो समस्या है वो बढ़ सकती है, इसके साइड इफ़ेक्ट्स हैं, सीरियस साइड इफ़ेक्ट्स हैं। ये दो फाइंडिंग्स को लेकर लांसेट आता है। लांसेट के फाइंडिंग के ठीक 5 दिन बाद WHO कहता है कि जो एक ग्लोबल उनका ट्रायल चल रहा था HCQ को लेकर, हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन को लेकर, उस ट्रायल को World Health Organization बंद कर देता है, सारी दुनिया में उस ट्रायल को बंद कर देता है। और इस तरह से एक जादुई दवा जिसको लेकर बहुत ज़्यादा होप थी, बहुत ज़्यादा उम्मीद थी, वो आज की तारीख का डाटा ये बताता है, आज की तारीख की मेडिकल फ्रेटर्निटी ये मानती है कि इस दवा की coronavirus जो covid-19 है इसके Infection को ठीक करने के बारे में कोई प्रमाण नहीं है। ये इस दवा को लेने से आपका covid-19 का Infection है ठीक हो जाएगा, इसके कोई सबूत नहीं मिले हैं, बल्कि इसके साइड इफ़ेक्ट्स हैं। इस बीच में आईसीएमआर जो भारत की मेडिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट है, वो एक दूसरे लेवल पर छोटे छोटे कुछ ट्रायल्स वो करता है और उसके बेसिस पर वो ये 22 मई को ही ये कहता है कि बीमारी को रोकने की इसकी क्षमता के कुछ प्रमाण मिले हैं। एम्स समेत कुछ हॉस्पिटल्स में उन्होंने ये ट्रायल किया और इसके आधार पर उनका ये नतीजा है कि रोकने में इसमें कुछ सफलता मिली है। इसलिए वो 22 मई को फिर से ये कहता है कि इस दवा को रोग के इलाज के लिए तो नहीं, लेकिन रोग को रोकने की क्षमता के तौर पर इसका इस्तेमाल हो सकता है।
More recently, when it was advised for healthcare workers, a lot of data in terms of pharmacovigilance was done by ICMR, by other agencies, to look for and to monitor for side effects. And that data also suggested that the side effects are predominantly mild and they were not really worrying serious side effects.
इस समय एक तरह से आप देखें तो लांसेट और WHO, even France ने इस दवा को लिया जाना बंद कर दिया है और तमाम देश इस समय इस दवा का इस्तेमाल रोक रहे हैं। ऐसे समय आईसीएमआर ये कह रहा है कि इस दवा में वो क्षमता है कि ये रोग प्रतिरोधक एक तरह से आप इसको बीमारी को रोकने की इसकी क्षमता है। तो ये देखिए दो अलग अलग तरह का डाटा इस समय हमारे पास है। लांसेट का डाटा जो है वो पब्लिक है, पीयर रिव्यूड जर्नल है। इसके मुकाबले जो आईसीएमआर का डाटा है अभी इसकी बहुत सारी पुष्टियाँ नहीं हुई हैं, बहुत ये पब्लिक भी नहीं है। इसका जो तरीका है वो भी बहुत विवादास्पद है कि बगैर किसी डाटा के ये लोगों को लेने के लिए कहा गया, जो कि एक तरह से मेडिकल एथिक्स का भी सवाल है कि आप ऐसा कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं, जिसके बारे में डाटा ना हो तो लोगों को आपको बताना चाहिए कि आप ट्रायल में डाल रहे हैं, आपने ट्रायल में ना डालते हुए लोगों को इसको लेने की सलाह दे डाली। तो ये बहुत सारे एथिकल इशूज़ हैं। लेकिन आज की तारीख में देखिए लांसेट का जो डाटा है और WHO की जो रिकमेंडेशन है वही सबसे वैलिड रिकमेंडेशन है और आईसीएमआर जो कह रहा है वो निश्चित रूप से इंडिया में वो लागू होगा। लेकिन दो अलग अलग तरह के कॉन्ट्राडिक्टरी किस्म का एक पर्पस भी दोनों डाटा का देखिए अलग है। जो लांसेट का डाटा है वो जो बीमार हैं, जो संक्रमित हैं उनके बारे में है। आईसीएमआर का जो डाटा है वो जो संक्रमित नहीं है, एसिम्टोमेटिक हैं, उनमें रोग ना हो इसके बारे में है। दो अलग अलग तरह का डाटा भी है। तो अभी इस समय की स्थिति यही है कि ये दवा जादू नहीं करती है, ये दवा मिरेकल नहीं है, कोई मैजिक नहीं हो रहा है। ये जो मतलब एक तरह से जो भारत क्योंकि 70% हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन बनाता है तो भारत से बहुत सारे देशों ने ये दवा बनाई मंगाई है। उन दवा का क्या होगा ये हमें नहीं मालूम, लेकिन आज की तारीख में स्थिति यही है कि इस दवा को खास करके कोरोना के जो मरीज हैं उनको नहीं लेने को लेकर ही जो डाटा है वही इसकी पुष्टि कर रहा है। तो हम सब उम्मीद कर सकते हैं कि coronavirus के जो ये जो अभी का जो जिस तरह से ये फैला है, जो covid-19 है, इसको लेकर कोई और दवा, कोई और वैक्सीन आने वाले समय में आएगी। लेकिन अभी हमें हमारे हाथ में एक बहुत बड़ी सी निराशा है कि वो दवा उस तरह से असरदार नहीं है जिस तरह से बहुत सारे लोगों ने माना था और उस दवा को खरीद भी लिया था। तो इस स्थिति में हम लोग हैं और उम्मीद करते हैं कि आने वाले दिनों में इसकी और कोई दवा आएगी। बहुत बहुत शुक्रिया।